नमस्कार दोस्तों प्रेपेंडिया में आपका स्वागत है आज की जो हम पोस्ट आपके लेकर आये हैं यह है यह महारास्ट्रा स्टेट पावर जेनरेशन कंपनी लिमिटेड और जो फाल्विंग पोस्ट है वो यहां दी गई है तो इसमें देखिए छे टाइप की पोस्ट ह दूसरी है डेपूटी चीफ इंजिनियर तीसरी है सुपरिटेंडिंग इंजिनियर चौती एक्सकुटिव इंजिनियर और चटी है डेपूटी एक्सकुटिव इंजिनियर और समें देखिए आप इसके लिए चीफ इंजिनियर के लिए तीन पोस्ट है डेपूटी चीफ क तो यहां पर यह देख सकते हैं आप यहां पर पोस्ट का ब्रेक अप दिया गया है और जो इसकी लाज़ डेट है आप इसको ऑनलाइन अप्लिकेशन सब्मिट करने की वह पांच दो यानि पांच फरवरी है यहां पर इसमें हम देखते हैं क्वालिफिकेशन एंड एक्सपिर भी तगड़ा माँ गया है तो दिखें आप बैचलर डिग्री इन एलेक्ट्रिकल मेकैनिकल इंस्ट्रुमेंटेशन एलेक्ट्रोनिक्स इंजिनिरिंग टेक्नालोजी और इसमें एक्सपिरेंस रहेगा 15 यह पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपिरेंस इन पावर सेक्टर जि पोस्ट के लिए दूसरी पोस्ट देखते हैं डेपूटी चीफ इंजिनिर्स का बेसिक देखिए आप एक लाग पांच हजार करीब से लेकर दो लाग पंदर हजार का है और इसमें बैचलर डिग्री माँ गया है इलेक्ट्रिकल मेकैनिकल इंस्रुमेंटेशन इलेक्रोनिक इंजिरिंग अंड टेक्नोलजी और यहां पर 13 यह का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरिंस माँ गया है तीसरी जो पोस्ट है सुप्रेंडिंडिंग इंजिनियर उसका पेस्केल देखिए नाइंटी टू थाउजन थी टी से लेकर टू लैक्स फॉर्टी सेवन ओता है और इसमें नाइन एजिएज पोस्ट कवालिफिकेशन एक्सपीरिंस मां गया है और बैचलर डि हैट्सीनल इक्सपीरिंजर सबमेह मां गया गया है एडिशनल एक्सपीरिंटी इंजिनियर का पोस्ट लॉर्टीächst इशु नाज तेक हैस्पिरिंट यह से सार्ट होता अपर एज लिमिट यहाँ पर दिया गया है 5 to 2020 इसकी डेट के हिसाब से तो देखिए Chief Engineer के लिए 50 अपर एज लिमिट तो यहाँ पर आप अपर एज लिमिट सबका देख सकते हैं और जो backward class रहेंगे उनके लिए relaxation दिया गया है यहाँ पर लास्ट डेट यहाँ पर दुबारा बता रहे है 5 to 2020 जो भी आपकी एज एज एजुकेशन एक्सपिरेंस है वो as on 5 to 2020 की हिसाब से consider की जाएगी यह conditions है backward class के लिए आप इसको पढ़ लिजे अगर आप उस backward class में अंदर आते हैं कालिग्राफ दिया गया इसको आप पढ़ लिजे की वोमन के लिए horizontal reservation रहेगा और sports person के लिए horizontal reservation रहेगा तो अगर आप वोमन candidates है sports person है तो उसको आप पढ़ सकते हैं तो fees applicable हम देखते हैं कितना है तो सारी पोस्ट के लिए यहाँ पर open categories के लिए 800 रूपीज है और जो backward category है उनके लिए 600 रूपीज है तो यहाँ पर important चीज़ दे गए कि जो candidates tech 1, tech 2, tech 3, tech 4 के लिए apply करें उनको online apply करना है जो link नीचे दी गई है और उसकी जो copy है online application की और necessary documents के साथ आपको यह address पर भेजनी है यहाँ पर ताकि वो 5, 2, 2020 से पहले यहाँ पर पहुच जाए और जो candidates tech 5 और tech 6 के लिए apply कर रहे हैं उनको online apply करना है और नीचे जो link दी गई ह और उनको online application के बाद कोई भी documents जो है वो नहीं भेजना है और online ही जो medium होगा वही आपको दोनों post के लिए apply करना है पहले 4 post में आपको documents भी भेजना है application जो आपने apply किया उसका printout के साथ और दूसरी जो 5 और 6 post है उसमें आपको online apply करना है और कुछ बेजना नहीं है कैसे apply करन और जैसे दुबारा यहां पर repeat किया गया है कि tech 1, 2, 3, 4 के लिए online apply करना है और यहां पर online application के साथ आपको सारे documents भेजने है इस post में Mumbai के address पे ताकि वो 5, 2 से पहले पहुच जाए और जो envelope रहेगा उस पर आप post code और post apply जो कर रहे है उसको आप clearly envelope के उपर बाहर लिग और जो आप documents भेजेंगे वो attested होना चाहिए application form के साथ और जो 5 और 6 के लिए आपको online ही apply करना है कुछ आपको भीजना नहीं है important conditions जो selection process का है वो यहां पर दिया गया है तो आप इसको पढ़ सकते है कि जो भी qualification experience है वो minimum criteria है और इसका मतलब यह नहीं कि आपको यह criteria है तो online test के लिए आपको बुलाया जाएगा है selection process के लिए बुलाया जाएगा तो candidates जो भी shortlist होंगे personal interview के लिए वो एक suitable criteria होगा उसके हिसाब से ही shortlist होंगे तो इसमें आप पढ़ सकते हैं यहां पर देखिए जो tech 1, 2, 3, 4 के लिए post है यह जो उनका selection process होगा यह assessment center के थ्रू होगा जिसमें in basket exercise होगी, group discussion होगा, case study होगा, presentation होगा और उसके बाद interview होगा और यह tech 5 और tech 6 के लिए selection process होगा वो online test पे based होगा उसके बाद personal interview होगा क्योंकि यह tech 1, 2, 3, 4 है यह senior post के लिए है और यह tech 5 और tech 6 है यह entry level एक तरह से आप कह सकते हैं tech 5 और tech 6 अगर आपने अच्छी तरह से रिजिस्टर कर लिए application तो आपको online test के लिए बुलाया जाएगा लेकिन बाद में आपका eligibility criteria जो आपका educational qualification है वो बाद में check करेंगे तो tech 5 और tech 6 के लिए आपको online application और documents भेजने है लेकिन वो बताया जाएगा आपको कब भेजने है website पर तभी आपको भेजने है वैसे आपको application के बाद नहीं भेजने है तो यहाँ पर ऐसा लिखा गया है देख सकते हैं और यह interview लेने से पहले भेजने है तो सब को नहीं लेंगे यहाँ पर general conditions आप देख सकते हैं तो यह एक important चीज यहाँ पर दी गई तो the candidate must produce following certificate showing knowledge of Marathi तो यह आपको knowledge of Marathi या Marathi language की knowledge होनी चाहिए जिससे आपको यह जो certificate से इससे idea लग जाएगा board को कि आपको Marathi language आती है या फिर एक certificate देना पड़े है कि candidate to read, write and speak Marathi language fluently तो यह आ professor से लेना पड़ेगा जो Marathi language of college हो तो यह आपको एक चीज करनी है important चीज दी गई है तो बाकी भी important चीजे हैं लेकिन वह आप पढ़ सकते हैं important dates यहां पर दुबारा दिया गया है कि पंदरा एक से इसकी already चालू हो चुकी है last date इसकी 5-2 2020 है और यहां पर आप click करेंगे तो online application आप भर सकते हैं और यहां पर आप click करेंगे तो Marathi इसका performer रहेगा certificate का okay friends checklist देखिए आपको checklist दी गई है कि यह copies आपको भीजनी है देखिए यहां पर checklist दी गई है इसको आप देख सकते हैं तो इससे आप कोई भी document जो है वो miss नहीं करेंगे भीजने के लिए तो जब हम यहां पर click करते हैं click here for online application तो देखिए क्या आता है यहां पर लिखा आता है application is not yet started तो अलड़ी यह 15 से चालो हो चुकी है लेकिन अभी भी यहां पर application is not yet started आ रहा है और दूसरा जब हम click here for Marathi performer click करते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर इसको हम बढ़ा कर देते हैं तो performer है यह certificate for knowledge of Marathi language तो यह आपको certificate लेना है देखिए कि name and signature of professor of Marathi language यह लेना है महा जैनको की website यहां पर है महारास्टा स्टेट पावर जनेरेशन कंपनी लिमिटेड और फ्रेंड्स तो इस वीडियो में इतना ही आपसे request करेंगे कि हमारे चैनल प्रपिंडे अजो subscribe कर लीजे क्योंकि हमारे चैनल पर आपको job notification की important videos मिलती है क्योंकि आप नहीं चाहेंग ताकि आपके जो friends हैं relatives हैं वो इस notification या इस job के बारे में information मिल सके और इसको वो apply कर सके तो हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार